अम्मा जी को प्रणाम। हम और आप सभी कातंत्र रूपमाला जैन व्याकरण का अध्ययन कर रहे हैं और प्रथम सोपान पंच संधि को हमने आत्मसात कर लिया है। अब द्वितीय सोपान लिंगांत प्रकरण को हम और आप सभी जानने की कोशिश कर रहे हैं। और लिंगांत में स्वरांत, स्वरांत में अकारांत शब्दों की जानकारियां हमने पूर्णता प्राप्त कर ली हैं, चाहे वो सर्वनाम संज्ञक शब्द हो या सामान्य संज्ञावाची शब्द हो, उन सभी शब्दों के रूप हमने अच्छे से जान लिए हैं। सामान्य जो शब्द है वह पुरुष है, सर्वनाम संज्ञक जो शब्द है वह सर्व है। पुरुष में भी आकार है और सर्व में भी आकार है। तो यहाँ पर सर्व नाम संज्ञक सर्व में पांच स्थानों पर थोड़ा सा परिवर्तन होता है। जस विभक्ति में, गे विभक्ति में, गसी विभक्ति में, आम विभक्ति में और गी विभक्ति में। शेष सभी विभक्तियों के रूप पुरुष शब्द के सदर से ही चलते हैं। फिर उसके बाद में अल्प आदि शब्द आए थे, तो अल्पादि शब्दों में जस विभक्ति के होने पर एक सर्वनाम संज्ञक शब्द के समान चलता है और एक पुरुष शब्द के समान रूप चलते हैं। शेष सभी शब्द अल्प के पुरुष शब्द के समान चलते हैं। अल्पादि गण में बहुत सारे शब्द आए थे। उस अल्पादि गण में पूर्व आदि शब्द भी आए थे, परंतु पूर्व आदि शब्दों के आने पर गसी और गस विभक्ति में भी, गसी और घी विभक्ति में भी दो दो रूप बनते हैं, एक पुरुष के समान और एक सर्व के समान। यानी कि पूर्वादि गण में जस विभक्ति में, गसी विभक्ति में और घी विभक्ति में एक प्रयोग पुरुष के समान और दूसरा प्रयोग सर्व सर्वनाम संज्ञक के समान चलता है। इस प्रकार से अकारांत शब्दों के रूप पूरे हो जाने पर अब आकारांत शब्द हमारे बीच में आता है क्षीरपा।
क्षीरपा का मतलब होता है क्षीर माने दूध और पा माने पीना। जो दूध को पीता है उसको बोलते हैं क्षीरपा। तो क्षीरपा शब्द हमारे बीच में है दीर्घ आकारांत। अब इससे जैसे हम पुरुष शब्द से सी आदि विभक्तियां लेकर आए थे, क्षीरपा शब्द जो आकारांत शब्द है उस आकारांत शब्द से भी हम सी आदि विभक्तियां लेकर आएंगे। तो प्रथमा विभक्ति के एक वचन में शी विभक्ति लेकर आए हैं, क्षीरपा धन सी। योनुबंधो प्रयोगी सूत्र के द्वारा जो सी में रहने वाली ई है उसका अनुबंध लोप हो जाता है, सा बचता है। सा बचने के बाद भी वह सी ही कहलाएगा क्योंकि मूल में सी था। अब यहाँ पर सी विभक्ति हम लेकर आते हैं तो एक सौ उनतीस नंबर का सूत्र रेप शोर विसर्जनिया उस सूत्र शब्द में लग जाता है तो शब्द हमारा बन जाता है क्षीरपाहा। उसके बाद औ विभक्ति लेकर आते हैं। ये सारी की सारी चीजें एक सौ अंठावन नंबर के ऊपर, एक सौ उनसठ नंबर के ऊपर लिखा हुआ है। नीचे शब्द चल रहा है क्षीरपा शब्द सौ, नीचे की लाइन। तो ये क्षीरपा शब्द हमारे बीच में है और क्षीरपा बन गया। क्षीरपा के बाद में औ विभक्ति आती है, यही सियादी उत्पत्ति, यही सही जगह पर है हम। अब क्षीरपा शब्द से औ विभक्ति लेकर आते हैं, क्षीरपा धन औ, अनतिक्रमण करेंगे क्षीरप धन आ धन औ, तो यहाँ पर ओकारे औ, औकारे च सूत्र से क्षीरपा के आ को औ हो जाएगा और औकार का लोप हो जाएगा तो बनेगा क्षीरपौ, जो आपके सामने दिख रहा होगा स्क्रीन पर पीला पीला बन चुका है। अब उसके बाद में जस विभक्ति लेकर आएंगे। जस में से योनुबंधो प्रयोगी सूत्र से जस के जस के जाकर अनुबंध हो जाएगा और अस बचेगा। क्षीरप धन आ धन अस समाना सवर्णे दीर्घी भवती परस्य लोपम और रेप शोर विसर्जन, यहाँ ये दोनों सूत्र लगेंगे तो शब्द बन जाएगा क्षीर पाहा। तीसरा प्रयोग हमारा सामने आ जाएगा। संबुद्धि में भी, संबोधन में भी यही तीनों प्रयोग बनेंगे, क्षीर पाहा, क्षीर पौ, क्षीर पाहा।
अब द्वितीय विभक्ति के एक वचन में अम विभक्ति लेकर आएंगे, क्षीरपा धन अम। अब यहाँ पर अनतिक्रमण करेंगे, क्षीरप धन आ धन अम। फिर पुनः सूत्र लगेगा समाना सवर्णे दीर्घी भवती परस्य लोपम, तो शब्द बन जाएगा क्षीरपाम। फिर औ विभक्ति लेकर आएंगे तो औ विभक्ति पर पुनः ओकारे औ औकारे च, ये सूत्र लगा दिया जाएगा तो बनेगा क्षीरपौ। अब क्षीरपा शब्द से सस विभक्ति लेकर आते हैं। अब सस विभक्ति में से योनुबंधो प्रयोगी से सा का अनुबंध हो जाएगा, तालव्य सकार का अस बचेगा, क्षीरपा धन अस, क्षीरप धन आ धन अस। अब ये शुरू की जो पांच विभक्तियां सी औ जस अम औ, इनका प्रयोग हमने कर लिया है, लेकिन इनकी कुछ संज्ञा निर्धारित कर रहे हैं कि इन पांच विभक्तियों को क्या कहा जाता है, किस नाम से जाना जाए। तो आचार्य भगवंत कहते हैं पंचादौ घुट। अब ध्यान रखना, पीछे अपना एक सूत्र आया था जिसमें धुट संज्ञा होती थी, वो धुट वर्ण चौबीस कहलाते हैं, और यहाँ पर है घुट। एक घर का घा है जिसको घुट कहते हैं, और एक ध्वजा का धा है जिसको धुट कहते हैं। इन दोनों के अंतर को आप समझना, दोनों की लिपि को समझना। जहां पर ऊपर गोल गुंडी सी होती है उसे बोलते हैं ध्वजा का धा यानी कि धुट, और जहां पर ऊपर गोल नहीं होता है उसको बोलते हैं घर का घा। तो यहाँ घर का घा है घुट, पंचादौ घुट। जो शुरू की पांच विभक्तियां हैं उन पांच विभक्तियों को घुट कहते हैं, यानी कि उनका नाम हो गया, नया नाम हो गया घुट, पंचादौ घुट। सी औ जस अम औ, ये शुरू की पांच विभक्तियां घुट विभक्तियां कहलाती हैं। अब इसके बाद की जो शेष विभक्तियां हैं सस, ता, भ्याम, भेस, गे, भ्याम, भ्यस, गसी, भ्याम, भ्यस, गस, ओस, आम, गी, ओ, सुप, ये जितनी भी सस से लेकर विभक्तियां सुप तक हैं, इनको कहेंगे अघुट, क्योंकि इनके पहले की पांच हो गई घुट, तो शेष बची अघुट। अब अघुट विभक्तियों को हम दो विभागों में बांटेंगे, एक तो स्वर वाली विभक्तियां और एक व्यंजन वाली विभक्तियां। तो स्वर वाली विभक्तियां सस, टा, गे, गसी, गस, ओस, आम, नी और ओस, ये स्वर वाली विभक्तियां कहलाती हैं। स्वर वाली का मतलब है इनके आदि में स्वर है। और भ्याम, भेस, भ्यस और सुप, ये व्यंजन वाली विभक्तियां कहलाती हैं। व्यंजन वाली विभक्ति का मतलब है इनके आदि में व्यंजन है। ये दो विभाग हमें अघुट विभक्तियों में कर देना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा क्षीरपा धन सस यानी कि अघुट स्वर वाली विभक्ति हमारे बीच में आई है। तो इसका अनतिक्रमण करेंगे, क्षीरप धन आ धन सस, ये सस विभक्ति का नाम है अघुट स्वर वाली विभक्ति। अब अघुट स्वर वाली विभक्ति है तो हमें क्या करना है, सूत्र हमारे बीच में आता है आ धातु रघुट स्वरे, आ धातु रघुट स्वरे, अर्थात आकारांत जो धातु हो उस आकारांत धातु के सामने अघुट स्वर वाली विभक्तियों के होने पर, अघुट स्वर वाली विभक्तियों के होने पर जो पा है, पा में रहने वाला जो आ है, उस आकार का लोप हो जाता है। जो हमने क्षीरपा शब्द में से आकार अतिक्रमण करके बाहर निकाला था, मूल में क्या है कि क्षीर शब्द है और पा धातु थी, तो पा धातु से कुप प्रत्यय करके उसका सर्वापहारी लोप होकर क्षीरपा ये शब्द हमारे बीच में बन जाता है। लेकिन शब्द हमारे बीच में आने के बाद वो पा धातु से कुप प्रत्यय किया था। एक परिभाषा हमारे बीच में है, संत्रिगंतंकवंतौ धातुत्वम न त्यजते इति।
अर्थात संतरिंग प्रत्यय और कुप प्रत्यय जिन धातुओं से किया जाता है वे प्रत्यय अपने धातुत्व स्वभाव प्रत्यय होने पर धातु अपने स्वभाव को नहीं छोड़ती है। तो इसीलिए यहाँ कहना पड़ा आधातु, माने धातु संबंधी जो आकार है उस आकार का लोप होता है अगुट स्वर वाली विभक्तियों के होने पर। तो सीधी सी बात यह है कि क्षीरपा यद्यपि ये संज्ञा है, लेकिन संज्ञा होने के पूर्व ये पा धातु थी और पा धातु से बना क्षीरपा शब्द, तो पा में रहने वाला जो आकार है अगुट स्वर वाली विभक्ति के आने पर उसका आकार का लोप हो जाएगा। अब आकार का लोप हो गया, अब हमारी स्थिति है क्षीरप धन अस। अब यहाँ पर व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत लगाएंगे और रेप स्वर विसर्जनिया लगाएंगे तो शब्द बन जाएगा क्षीरपाह। अब इसी प्रकार से आगे की जो भी अगुट स्वर वाली विभक्तियां आएंगी उन अगुट स्वर वाली विभक्ति में हमें यही काम करना है कि आ धातु रघुट स्वरे, आ धातु रघुट स्वरे, ये 160 नंबर का सूत्र लगेगा। और क्षीरपा शब्द में रहने वाला जो आ है उस आ का लोप हो जाएगा। अब कहाँ लोप होगा? तो कहते हैं धातु आकारस्य लोपो भवति अगुट स्वरे परे। किसका लोप होता है? अगुट स्वर वाली विभक्तियों के होने पर। तो अगुट स्वर वाली विभक्तियां कौन सी हैं? तो पंचादो घुटने पहले निर्णय कर दिया कि शुरू की पांच विभक्तियां घुट कहलाती हैं और उसके बाद जो शेष विभक्तियां बची वो अघुट विभक्तियां कहलाती हैं। उन अघुट विभक्तियों का दो विभाग कर दिया, एक तो स्वर वाली विभक्ति और एक व्यंजन वाली विभक्ति। तो व्यंजन वाली विभक्तियों में कुछ परिवर्तन नहीं होगा और स्वर वाली विभक्तियों में आकार का लोप हो जाएगा। तो आकार का लोप होगा तो जो आगे स्वर होगा, जो विभक्ति संबंधी स्वर होगा, वह व्यंजन मस्वरम परवर्णम नयेत से जुड़ता चला जाएगा। अब यहाँ पर प्रश्न किया जा रहा है धातो इति किम, ये लिंग प्रकरण चल रहा है और लिंग प्रकरण में ये धातु की चर्चा कहाँ से आ गई? धातु के आकार का लोप होता है, ये कैसे आ गया? सामने वाला प्रश्न करता है धातु इति किम, धातु संबंधी आकार का लोप होता है, ऐसा क्यों कहा?
तो कहते हैं भैया जो क्षीरपा शब्द आपका बना है वो कृदंत प्रकरण के अंतर्गत बना है। क्षीर उपपद रहते हुए पा धातु से क्षीरपा, पा पाने माने पीना, किसको पीना? क्षीर माने दूध। तो जिसका स्वभाव दूध को पीना है उसको कहते हैं क्षीरपा। तो ये परिभाषा है संत्रिगंता संत्रिगंता संत्रिगंत कुवंतौ धातुत्वं न त्यजते इति। संत्रिंग और कुप प्रत्यय जिनके अंत में हो, उन प्रत्यय के होने पर धातु अपने स्वभाव को नहीं छोड़ती है। यद्यपि क्षीरपा शब्द बन चुका है, ये संज्ञा है, परंतु वह धातु से कुप प्रत्यय करके बना है और उस कुप प्रत्यय का सर्वापहारी लोप हो जाने पर वे अपने धातु के स्वभाव को नहीं छोड़ पा रही है। जिस प्रकार पुराने समय में हमारी माँ बहनें दाल में छौंक लगाया करती थी और दाल में जब छौंक लगाती थी तो एक चमी चम्मच जो रहता था, बड़ा चम्मच, उस बड़े चम्मच में घी डालकर और जो छौंक लगाने का सामान है वो उसमें डालकर चूल्हे के अंदर उसको गर्म करती थी। और जब गर्म हो जाता था तो उसके बाद में उसको जो दाल बनने वाली हंडिया है, पात्र है, उसके अंदर वे चमचा छोड़ देती थी और ढक्कन बंद कर देती थी। और उसके बाद वो चम्मच से पूरा छौंक जो लगाया गया है, बघार जिसको बोलते हैं, वो दाल में घूम जाने के बाद जब चम्मच को बाहर निकाला जाता है तो उस चम्मच में घी के संस्कार बने रहते हैं। वो घी उस चम्मच में लगा रहता है थोड़ा बहुत। इसी प्रकार से क्षीरपा शब्द से कुप प्रत्यय किया है और कुप प्रत्यय का सर्वापारी लोप हो जाने के बाद भी वह अपने अस्तित्व को बरकरार रखे हुए है। इसलिए पा धातु रूप अभी संस्कार में है, इसलिए आचार्य भगवंत को कहना पड़ा आ धातु रघुट स्वरे, अर्थात आकारांत धातु को केवल आकारांत चाहिए, अकारांत नहीं चाहिए, इकारांत नहीं चाहिए, उकारांत नहीं चाहिए। धातुएं सभी प्रकार की मिलेंगी, लेकिन केवल आकारांत माने दीर्घ आकारांत शब्द हो और उसके सामने अगुट स्वर वाली विभक्तियां हों तो क्षीरपा अन्य शब्द भी आ सकते हैं आपके सामने, जिनके सामने आ हो तो उनके आकार का लोप होता है अगुट स्वर वाली विभक्तियों के होने पर। तो सबसे पहले हम सस विभक्ति लेकर आए थे, आगे फिर परिभाषा कहते हैं एतत् उपलक्षण से, यह उपलक्षण है, एतत् उपलक्षणम, यह उपलक्षण है। कहते हैं भैया उपलक्षण किसे कहते हैं? आप एक परिभाषा के बाद दूसरी परिभाषा समझा देते हैं। कहते हैं उपलक्षणम किम, कहते हैं उपलक्षण किसे कहते हैं? कहते हैं स्वस्य स्वसदृश ग्राहकम उपलक्षणम। कहते हैं स्वस्य माने जो अपना और अपने सदस्य का जो ग्रहण करता है उसको उपलक्षण कहते हैं। अर्थात जो खुद का ग्रहण करता है और खुद के समान जो होता है उसको भी जो ग्रहण करता है उसको उपलक्षण कहते हैं। यानी कि क्षीरपा, पा क्या है? धातु है, लेकिन अब शब्द क्या बन गया है? क्षीरपा, दूध को पीने वाला। तो इसलिए अपने और अपने सदस्य जिसका ग्रहण किया जाता है उसको उपलक्षण कहते हैं। तो इस उपलक्षण के कारण यद्यपि क्षीरपा शब्द है फिर भी वो धातुत्वम माने पुराना जो धातु स्वभाव था उसके कारण वह उसको धातु ही कहता है। आगे कहते तेन बीजंतम अपि धातुत्वम न जहाती। ध्यान रखना, ऊपर परिभाषा कही थी संत्रिगंत कुवंतौ धातुत्वम न त्यजते इति, अर्थात संत्रिंग और कुप प्रत्यय जिनके अंत में वो धातु अपने स्वभाव को नहीं छोड़ती। तो कहते हैं एक परिभाषा और सुनिए, कहते हैं तेन बीजंतम अपि धातुत्वम न जहाती, जिससे बीज प्रत्यय किया जाए, ऐसा बीज प्रत्यय किए जाने पर भी वे अपने धातु के स्वभाव को नहीं छोड़ती है। अब इसका अभिप्राय ये हो गया कि क्षीर धन पा धन, यहाँ पर कुप प्रत्यय न करके बिच प्रत्यय किया गया, बिच, और बिच प्रत्यय का भी सर्वापहारी लोप हो गया क्योंकि सामने वाला अपना पक्ष रख रहा है। तेन बीजंतम अपि धातुत्वम न जहाती, इसलिए बिच प्रत्यय किए जाने पर भी धातु अपने स्वभाव को नहीं छोड़ती।
संतरिंग और कुप प्रत्यय वाले के लिए तो परिभाषा दे दी, तो कहते हैं स्व स्वस्य स्व सदर्श ग्राहकम उपलक्षणम, अपना और अपने सदर्श का, तो अपना माने संतरिंग और कुप, और अपने सदर्श माने बिच प्रत्यय भी वो अपने सदर्श हो गया, इस कारण वो धातुत्व हमको नहीं छोड़ेंगे। तो इसलिए क्षीर पा ये धातु संबंधी आकार हो गया। ये परिभाषाएं सारी की सारी समझाने के हिसाब से रही। तो ये मूल काम करना है, आ धातु रघुट स्वरे, इससे आकार का लोप कर देंगे और जोड़ देंगे तो शब्द बन जाएगा क्षीर पाहा। अब टा विभक्ति में से आ बचेगा, ये भी अगुट स्वर वाली विभक्ति है, तो क्षीरपा में रहने वाले आ का लोप हो जाएगा और टा विभक्ति का आ व्यंजन मत्सरम परवर्णम नए से जुड़ जाएगा, तो जैसा शब्द है वैसा का वैसे ही बन जाएगा क्षीरपा। फिर भ्याम विभक्ति में कुछ करना नहीं है तो जोड़ देंगे क्षीरपा भ्याम। फिर विष विभक्ति में रेप शोर विसर्जनीय करेंगे तो क्षीरपा भी। अब गे विभक्ति लाएंगे तो गे में से बचेगा ए और क्षीरपा के आ का लोप हो जाएगा, व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयत लगाएंगे तो बनेगा क्षीर पे। फिर क्षीरपा भ्याम। फिर भ्यस विभक्ति लाएंगे तो रेप रसकार और रेप शोर विसर्जनिया, तो क्षीरपाभ्याह। फिर गस गसी विभक्ति लाएंगे, गसी में से अस बचेगा, तो जैसे सस में से अस बचाता है ऐसे ही गसी में से अस बचेगा, तो आ धातु रघुट स्वरे सूत्र से आकार का लोप हो जाएगा और गसी का अस व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयत की सहायता से जुड़ जाएगा और रेप स्वर विसर्जनिया से विसर्ग हो जाएगा तो बन जाएगा क्षीरपाहा। फिर ओस विभक्ति आएगी, आकार का लोप हो जाएगा, ओ आकार उसमें जुड़ जाएगा और विसर्ग सा को विसर्ग हो जाएगा तो बन जाएगा क्षीरपो। फिर आम विभक्ति आएगी, आकार का लोप हो जाएगा और आ उसमें जुड़ जाएगा तो बन जाएगा क्षीरपाम। फिर घी विभक्ति आएगी, घी विभक्ति में से ई बचेगा, गा का अनुबंध हो जाएगा, आकार का लोप हो जाएगा, शब्द बन जाएगा क्षीरपी। और फिर ओस विभक्ति आएगी, आकार का लोप हो जाएगा, बन जाएगा क्षीरपो। और सुप विभक्ति आएगी, पा का अनुबंध हो जाएगा और शब्द जुड़ जाएगा, बनेगा क्षीर पासु।
कहते हैं इस प्रकार से क्षीरपा शब्द के रूप पूरे हो गए। कहते हैं और भी कोई है क्या? कहते हैं हाँ, आप सोमपा शब्द ले लीजिए, फिर सिधुपा सीधुपा शब्द ले लीजिए, कीलालपा, सौरीरपा, मंडपा, अग्रेगा, विवस्वा, अब्जजा, उदधिका, आहा, पुरोगा इत्यादि शब्दों के रूप जान लेना चाहिए। इति आकारांता। इस प्रकार आकारांत शब्दों का प्रकरण पूर्ण हो चुका है। क्षीरपा शब्द के रूप हमने जान लिए। अब हमारा आकारांत आकारांत ये दोनों शब्द पूर्ण हो गए। अब आएगा इकारांत। तो इकारांत की चर्चा अगले सत्र में करेंगे। इकारांत शब्द के रूप में आचार्य भगवंत सर्वप्रथम पुल्लिंग में मुनि शब्द हमारे बीच में देते हैं। उस मुनि शब्द से भी शी आदि विभक्तियां आएंगी और उसके रूप आगे बनेंगे। तो मुनि शब्द इकारांत है, उस इकारांत शब्द की चर्चा हम अगले सत्र में करेंगे। तब तक के लिए वंदना। जय जिनेन्द्र। सबका यथायोग अभिवादन।